Hello everyone, self doctor channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में तीन चीज़ों के बारे में जानेंगे। फर्स्ट है खून की कमी क्या होती है। सेकंड, आपके अगर शरीर में खून की कमी है तो आप उसको किस तरीके से पूरा कर सकते हैं। और थर्ड में मैं आपको पांच आयुर्वेदिक टिप्स बताने वाला हूं जिनको फॉलो करके आप अपने खून की कमी के प्रॉब्लम को आप दूर कर सकते हैं। इस वीडियो में वो सारी चीज़ कवर करने वाला हूं, एक एक पॉइंट कवर करने वाला हूं, जिससे आपको हर एक चीज़ जो है छोटी छोटी चीज़ भी क्लियर हो जाए। तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा और जो मैं बोल रहा हूँ उसको भी आपको ध्यान से सुनना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट हम जान लेते हैं जो खून की कमी होती है वो क्या होती है। देखिए, खून की कमी जिसको हम एनीमिया भी बोलते हैं, जनरली हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, जिस वजह से हमें ये प्रॉब्लम होती है। हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन लेवल जो है वो एक डिफाइन तरीके से है, मतलब कि महिलाओं में और पुरुषों में इतना होना चाहिए। ये हीमोग्लोबिन लेवल जो है मैंडेटरी है, अगर इससे कम है तो आपको एनीमिया की प्रॉब्लम है। तो आप किस तरीके से पता लगा सकते हैं? जनरली एक टेस्ट होता है सीबीसी, इस टेस्ट के जरिए आप पता लगा सकते हैं कि आपके शरीर में हीमोग्लोबिन लेवल जो है वो कितना है। अगर आपने ये टेस्ट करवा रखा है, इन फ्यूचर करवाएंगे तो उसकी क्या रेंज होनी चाहिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जो पुरुष हैं उनमें हीमोग्लोबिन लेवल 13.5 से लेकर के 17.5 ग्राम पर डेसीलीटर तक होना चाहिए और जो महिलाएं हैं उनमें 12 से 15.5 ग्राम पर डेसीलीटर होना चाहिए। ठीक है, तो इतनी जानकारी बहुत थी एनीमिया के पेशेंट के लिए। चलिए अब मेन टॉपिक पर आते हैं कि आपको खून की जो कमी है उसको किस तरीके से आप पूरा कर सकते हैं। जो पहली चीज़ है वो है चुकंदर। देखिए, चुकंदर जो है एनीमिया में जैसे बीमारियों में दवा काम करती है ना, वैसे ही वैसे ही चुकंदर जो है एक दवा के रूप में एनीमिया में काम करता है। चुकंदर में जो है भरपूर मात्रा में calcium, iron, vitamin A, vitamin C, potassium, magnesium, fibre, ये सब कुछ एक चुकंदर में पाया जाता है। मतलब और भी बहुत कुछ है, इतना कुछ जो है चुकंदर में पाया जाता है, मतलब कि कह सकते हैं कि एक खजाना है एनीमिया के पेशेंट के लिए। तो इसका आप यूज़ ज़रूर करें। आपको किस तरीके से यूज़ करना है, आप इसको सलाद की तरह यूज़ कर सकते हैं, जैसे गाजर का हलवा बनता है वैसे आप इसका हलवा बना के खा सकते हैं। आपको जैसा ठीक लगे, जैस जिसमें आप कंफर्टेबल हो उस तरीके से आप इसको सेवन ले सकते हैं, लेकिन खाइए ज़रूर, ये मैंडेटरी है सबके के लिए। ओके, सेकंड है ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में जनरली आपको पांच ड्राई फ्रूट्स लेने ही लेने हैं, काजू, किशमिश, पिस्ता, खजूर और मूंगफली। ड्राई फ्रूट्स में जनरली मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ लेने के लिए, क्योंकि इनमें भरपूर मात्रा में आयरन प्रेजेंट रहता है। ये पांच चीज़ें जो हैं आपको लेनी ही है और इसको भी आप कभी भी ले सकते हैं, दोपहर में, सुबह, शाम। आप अगर सुबह लेंगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, तो आप इसका भी सेवन करिए तो आपको बहुत जल्दी रिजल्ट जो है मिलना शुरू हो जाएंगे।
जो थर्ड है वो है पालक। पालक में भरपूर मात्रा में आयरन प्रेजेंट रहता है। पालक भी जैसे दवा होती है ना किसी बीमारी में, वैसे ही एनीमिया की प्रॉब्लम में पालक दवा के रूप में काम करता है। पालक में भरपूर मात्रा में vitamin B six, vitamin A, vitamin C, iron, calcium, fibre, ये सारा कुछ भरपूर मात्रा में रहता है। तो अगर आप इसका सेवन करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। और इसके साथ ही और भी जो हरे पत्तेदार सब्जियां होती है इनका भी आपको सेवन करते रहना है। ओके, और जो फोर्थ है वो है अनार। अनार का सेवन करने से आपके शरीर में भरपूर मात्रा में जो खून है वो बनने लगता है और इसके साथ ही आपका जो फेस है वो भी ग्लो होता है। तो आप अनार का भी सेवन करिए रेगुलर बेसिस पे, जिससे कि आपको जल्दी रिजल्ट आना स्टार्ट हो। ओके, और जो फिफ्थ है, फिफ्थ में आपको टमाटर, टमाटर का जो सेवन है उसको भी आपको बढ़ाना है। जनरली हम टमाटर तो खाते हैं सब्जियों में, बट उसको सलाद में भी खाना है, ठीक है। और टमाटर का जूस भी आप पी सकते हैं और टमाटर को आप चुकंदर के साथ मिक्स करके भी पी सकते हैं, ठीक है। और टमाटर का सूप भी आप पी सकते हैं, क्योंकि टमाटर में भी भरपूर मात्रा में विटामिन पाए जाते हैं, तो इसका सेवन करने से भी आपके शरीर में भरपूर मात्रा में खून जो है वो बनने लगेगा। सिक्स्थ है, उसमें आपको सेब का सेवन करना है। सेब का सेवन करने से आपके शरीर में हीमोग्लोबिन लेवल जो है वो इंक्रीज होगा, मीन्स कि आपके शरीर में खून बनने लगेगा, क्योंकि सेब में भी बहुत सारे विटामिन होते हैं जो कि काफ़ी हेल्प करते हैं। और सेब का जूस जो है वो भी बना के पी सकते हैं, उसमें आप चुकंदर जो है वो भी मिक्स कर सकते हैं। तो जैसा आपको ठीक लगे, मैं मिक्स करने के लिए नहीं बोल रहा, बट आप ऐसे जनरली ले सकते हैं, बट आपको सेब खाना है रेगुलर बेसिस पे। और जो सेवन्थ है, सेवन्थ में आपको गाजर, गाजर का सेवन भी आपको बढ़ाना है, ठीक है, क्योंकि गाजर में fibre, vitamin K, potassium, antioxidant property, ये सब कुछ पाया जाता है और जो कि काफ़ी हेल्प करने वाला है आपको खून को बनाने में। आप गाजर और चुकंदर का जूस भी बनाकर पी सकते हैं। ये मैं आपको तरीके बता रहा हूँ कि आप ऐसे भी कर सकते हैं, नहीं तो अगर आपको सिंपल गाजर खाना है तो वो भी आप खा सकते हैं। जो एट्थ है उसमें आपको तरबूज, तरबूज का सेवन जो है उसको भी आपको करना है, क्योंकि तरबूज में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं और उसमें vitamin A, vitamin, vitamin B six, vitamin C, ये सारा कुछ मिलता है। प्लस उसमें एंटीऑक्सीडेंट भी प्रॉपर्टी होती है और अमाइनो एसिड भी काफ़ी कुछ प्रेजेंट रहता है तरबूज में। तो अगर आप उसका सेवन करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। जो नाइन्थ है उसमें आपको नारियल पानी, नारियल पानी का जो सेवन है अगर आप वो करेंगे तो इससे आपके शरीर में एनर्जी बनी रहेगी और ये काफ़ी हेल्प करता है हीमोग्लोबिन बनाने में, मीन्स कि आपको शरीर में जो खून की कमी हो रही है उसको भी दूर करेगा। जो टेंथ है उसमें आपको सोयाबीन का जो सेवन है वो भी इंक्रीज करना है। अगर आप वीक में, हफ्ते में अगर आप एक बारी सोयाबीन की सब्जी खा रहे हैं तो उसको आपको दो से तीन बारी खाना है, या फिर आप डेली भी खा सकते हैं। आप उसको कैसे भी करके खा सकते हैं, या सब्जी बना के खाइए या जनरली उसको उबाल करके खाइए, जैसा आपको ठीक लगे वैसा खाइए, बट आपको खाना ज़रूर है। ये बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है आपको। तो ये टोटल मैंने आपको दस टिप्स बताएं जो कि ईजिली आप कर सकते हैं, आपको इसमें कोई ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी। अब थर्ड पॉइंट पे आते हैं, वो है कि मैं आपको पांच आयुर्वेदिक टिप्स बताने वाला था, किस तरीके से आप आयुर्वेदिक टिप्स को अपनाकर भी आप खून की कमी को दूर कर सकते हैं। उसमें पहला है कि आपको एक गिलास में एक नींबू निचोड़ना है और प्लस उसमें एक चम्मच शहद, इन दोनों को मिक्स करके आपको डेली पीना है। इसका सेवन करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट दिखने वाला है। जो सेकंड है उसमें आपको मक्के के दाने का सेवन करना है। आपको किस तरीके से सेवन करना है, उसको उबाल कर या फिर भून कर, जैसा आपको ठीक लगे वैसा आप इसका सेवन कर सकते हैं। जो थर्ड है उसमें आपको थोड़ा सा शहद लेना है एक गिलास में और चुकंदर का रस लेना है, दोनों को मिलाकर आपको पीना है। अगर आप इस चीज़ को करेंगे तो काफ़ी जल्दी जो है आपके शरीर में खून बनना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि इनमें भरपूर मात्रा में आयरन प्रेजेंट रहता है। जो फोर्थ है उसमें आपको थोड़ा सा आपको सेंधा नमक लेना है और थोड़ी सी काली मिर्च लेना है और अनार के जूस में इसको मिलाकर आपको डेली पीना है। इससे आपके शरीर में जो आयरन की कमी होती है वो पूरी होती है, जो कि हेल्प करती है आपके शरीर में खून बनाने में। और जो फिफ्थ है उसमें आपको एक गिलास दूध में जो खजूर होता है, एक से दो खजूर आपको एक गिलास दूध में डाल करके उसको पीना है। इससे हीमोग्लोबिन लेवल जो है वो बढ़ता है, जो कि काफ़ी हेल्प करता है आपके शरीर में खून को बनाने में। तो ये मैंने आपको कुछ जानकारी बताई। टोटल अगर देखा जाए तो मैंने आपको पंद्रह उपाय बताए हैं। टोटल पंद्रह उपाय को फॉलो करके आप अपने शरीर में खून की कमी को बढ़ा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है आपको डेली पंद्रह उपाय ही फॉलो करने हैं, जितना हो सके, जितना आप कर सकते हैं उतना कम से कम आप उपाय करिए, जितना आपके बजट में है, ठीक है, जितना आप कर सकते हैं। जो सामान आपके किचन में अवेलेबल है अगर आप उस पर भी करना चाहें तो कर सकते हैं। इफेक्ट थोड़ा लेट दिखेगा, क्या पता वो एक हफ्ते बाद दिखे, लेकिन आपको दिखेगा ज़रूर, ठीक है। अगर आप इन सारे चीज़ों को फॉलो करेंगे तो इफेक्ट आपको एक से दो दिन में ही नज़र आने लगेगा। तो आप अपने बजट के हिसाब से और आप अपने कंफर्ट जोन के हिसाब से आप इस चीज़ को अपना सकते हैं। ओके, अगर आपको ये वीडियो ज़रा से भी पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप में या फेसबुक ग्रुप में आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए। क्या पता किसी और को भी ये जानकारी मिल जाए और वो अपनी हेल्थ को ठीक कर सके। हमें ये जानकारी अपने तक सीमित नहीं रखनी है, हमें औरों को भी ये जानकारी देते रहनी है, जिससे कि मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा और आपको भी काफ़ी अच्छा लगेगा कि आप दूसरों को भी हेल्प कर रहे हो। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पे ऐसे ही हेल्थ अपडेट और आपकी हेल्थ की जानकारी देते रहते हैं। तो बस फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को जरूर से जरूर लाइक करें, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much.